आप सभी को नमस्कार। नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। हर हर महादेव। जैसे कि आपने पिछले ब्लॉग में देख ही लिया है, हम लोग बनारस की यात्रा में आए हैं और सुबह अभी बजे हैं नौ और नौ बजे हम लोग होटल से निकले हैं और आज Ganga Snan करेंगे। पवित्र गंगा नदी में स्नान के लिए हम लोग जो है दशाश्वमेध घाट की तरफ जा रहे हैं। कल रात देखे होंगे आपने, हम लोग इसी घाट को देखने के लिए आए थे। तो रात में भी बहुत भीड़ यहाँ पर नज़र आई और ये दशाश्वमेध घाट पर एक कॉम्प्लेक्स बना है। बहुत ही अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर और सुविधा दिया गया है यहाँ पर बैठने के लिए, रुकने के लिए, और कई श्रद्धालुओं के लिए टेंट भी बना हुआ है जो वहाँ पर विश्राम कर सकते हैं और भंडारे वगैरह का भी आयोजन किया गया है। ये एक जगह है देखिए जहाँ पर दस अश्वमेध यज्ञ किए थे दशरथ जी ने इसी घाट पर। तो इस घाट पर पवित्र गंगा नदी के तट पर गंगा मैया के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ देखिए। और हम लोग उसमें जगह देख रहे हैं, लेकिन जगह उस घाट पर तो नहीं मिल पाया, तो हम लोग थोड़ा आगे बढ़ गए और हमारे साथ जो श्रद्धालु आए हैं वो एक जगह की तलाश कर रहे हैं जहाँ पर हम लोग गंगा मैया के दर्शन करेंगे, उनका पुण्य प्रताप स्नान जो है हम लोग करेंगे। तो ये एक जगह तलाश रहे हैं। मैं इस बीच जो है आपको पीछे दिखा रहा हूँ गंगा नदी। और ये देखिए, ये हमारे जो देवेंद्र भैया हैं, ये एक जगह तलाश लिए, बहुत ही सुरक्षित, एकदम प्रोटेक्टेड है ना ये जगह। और हम लोग जो हैं यहाँ पर स्नान करेंगे, डुबकी लगाएंगे। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, पवित्र गंगा नदी जो हिमालय से भागीरथी और अलकनंदा नदी के साथ मिलकर गंगोत्री से उद्गम होके निकलती है और लगभग ढाई हज़ार किलोमीटर की दूरी तय करते बंगाल की खाड़ी में आती है। तो यहाँ पर देखिए हर हर गंगे कर रहे हैं और ये एक डुबकी लगा रहे हैं और कौन सबसे ज़्यादा पुण्य ले सकता है करके कंपटीशन सा हो रहा है। एक बार फिर ट्राई करते हैं। देखिए ऑल द बेस्ट कर रहे हैं। देखिए कौन पहले आ, बाद में निकला, ये एक बार और ट्राई कर रहे हैं। देखिए वाह, ये हुई ना बात। ये तो ये जो है गंगा नदी में स्नान कर रहे हैं, क्योंकि इनके स्पर्श मात्र से और इसमें डुबकी से भी आपको जो है बहुत पुण्य मिल जाता है, आपके पाप धुल जाते हैं। इतनी पवित्र नदी है और भारत में हिंदू धर्म की आस्था का आधार गंगा नदी और जीवनदायिनी नदी इतने हिमालय से लेकर जो है यहाँ पर जो बंगाल की खाड़ी तक लगभग दस लाख स्क्वायर किलोमीटर का सफ़र जो है वो पूरा कर मतलब एरिया कवर करते हैं और उनमें जीवन दायनी देते हैं। साथ ही साथ पच्चीस सौ किलोमीटर की दूरी तय करते हैं। तो ये देखिए, एक तो कंपटीशन ही हो गया, कौन ज़्यादा पुण्य इकट्ठा करेगा। और ये देवेंद्र भैया जो है पूरा प्रतिस्पर्धा में एकदम बहुत आराम से वो निकल रहे हैं, उनको बहुत अनुभव होगा पानी में। और हम लोग का जो है ये बढ़िया जगह मिल गया यहाँ स्नान करने के लिए। तो जो ये सूट कर रहे हैं वो भी नहाएंगे, लेकिन ये सूट करने के बाद नहाएंगे। तो ये श्रद्धालुगण जी, ऐसा लग रहा है कि बस यहीं स्नान करते रहें, पुण्य लेते रहें और आस्था का भाव आ रहा है। और ये आज नाव बंद है, ऐसा उन्होंने बताया, नाव आज नहीं चल रहे हैं अभी, ये सुबह का समय है। और ये देखिए, ये भाई साहब बोल रहे हैं, अरे भैया क्या ही कर रहा है, आओ नीचे उतर के लो भैया, है ना। तो हम यहाँ पर एक जगह मिला तो हम तैर के थोड़ा पीछे जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर भी सिक्योरिटी वाले खड़े हैं, ज़्यादा दूर जाने नहीं देंगे। तो थोड़ा कोशिश करते हैं कितने दूर तक जा सकते हैं। तैरना मुझे आता है, इसलिए मैं तैरते हुए जाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर पानी का बहाव भी उतना ज़्यादा नहीं है, नीचे गहराई ज़रूर है। यहाँ पर तो कुछ तक घाट तक सीमेंट बना हुआ है, लेकिन और आगे जो है एकदम आपको जो है गहरा मिलेगा। तो ये यहाँ पर तो हम खड़े हो सकते हैं इस जगह पर जहाँ पर हैं, और फिर आगे जाएंगे तो थोड़ा ख़तरा हो सकता है। और ये देखिए हमारे श्रद्धालु यहीं पर ही बैठ के स्नान कर रहे हैं और गंगा नदी, गंगा मैया की जय कर रहे हैं। और वाह वाह वाह, अच्छा लग रहा है एकदम, है ना। और ये देवेंद्र भैया है ना, थोड़ा कुछ ना कुछ अपना करते रहते हैं, इंजीनियरिंग का उपयोग करते रहते हैं। ये नाव के देख रहे हैं और फिर हम लोग जो है बोल रहे हैं कि ये देखो हैं कैसे आ रही है, और अंदर जाके देखते हैं, ऐसा बोल रहे हैं। तो आज बहुत ही हम लोग धन्य महसूस कर रहे हैं। गंगा नदी में स्नान, ये गंगा घाट, ये काशी बनारस का घाट है। और यहाँ पर पूरे देखेंगे तो चौरासी या अट्ठासी घाट हैं, जिनमें से दो घाट तो जो शमशान घाट की तरह है, बाकी सब घाट में जो हैं स्नान करते हैं श्रद्धालु। और फिर उसके बाद कतार में हर हर महादेव भगवान जो है उनको करते हुए महादेव भगवान का जो है काशी विश्वनाथ महाराज के दर्शन के लिए जाते हैं। और गंगा नदी में स्नान के लिए लोग जो हैं यहाँ पर दूर दूर से आते हैं और अपने स्नान करके जो है दर्शन का लाभ लेते हैं और अपने जीवन में समृद्धि, शक्ति, उत्साह, ऊर्जा के लिए प्रार्थना करते हैं, ताकि जिस उद्देश्य के लिए वो इस धरती पर आए हैं उसको पूरा कर सकें। भगवान से आशीर्वाद लेने के लिए प्रार्थना करते हैं और आनंद भी लेते हैं। और Ganga Snan यहाँ पर देखिए, और Ganga Snan करने के बाद ये तिलक लग गया, एकदम त्रिशूल वाला तिलक, वाह, ये हुई ना बात। तो अब जो है चूँकि हम लोग कल दर्शन कर लिए थे मंदिर में, तो आज हम लोग बाहर से ही प्रणाम करते हुए हम लोग जो है जाएंगे। और आज शाम को ही हम लोग का वापसी का ट्रेन है। तो अभी हम लोगों ने स्नान किया और फिर उसके बाद जो है ये मंदिर प्रांगण में पूजा कर रहे हैं और जो है दीप जो है यहाँ पर रखेंगे। हवा चल रही है आज, इसलिए नौका जो है नौका विहार बंद रखे हुए हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो है शिवलिंग पर जलाभिषेक कर रहे हैं और दीप प्रज्वलन करने के बाद फिर हम लोग जो है वापसी की ओर बढ़ रहे हैं। तो हम लोग आए थे दशाश्वमेध घाट से इधर अस्सी घाट तरफ और मणिकर्णिका घाट से पहले स्नान की एक जगह मिला और बढ़िया लोकेशन जो है हमको मिला और वहाँ पर स्नान करने के बाद तैयार होने के बाद फिर हम लोग जो है वापस आ रहे हैं। तो आप पीछे श्रद्धालु देख सकते हैं कैसे जो है सब लोग दर्शन करके, ये मार्केट वाली जगह है, कतार से मार्केट लगी हुई है और उन गलियों में आप जीवंत जो माहौल है आप देख पा रहे होंगे। रंग बिरंगी जो माहौल है और कई श्रद्धालु जो हैं भक्ति भाव से यहाँ पर आते हैं, उनमें एक श्रद्धा भाव रहता है, इसलिए यहाँ का जो ओहरा है कुछ अलग सा रहता है। तो ये आप पीछे देख सकते हैं। और हम लोग स्नान किए और उसके बाद ये देखिए एक अच्छा सा रेस्टोरेंट मिला साउथ इंडियन, तो आहा रहा नहीं जा रहा है, है ना। भूख लगी है सबको, जीवन एक बाग है तो बेहतरीन सा माली हो, और भूख लगी तो भोजन की थाली हो, और इतना बढ़िया खाना खा रहे हैं तो एक ज़ोरदार ताली हो। वाह, ये देखिए बढ़िया से नाश्ता करने के बाद, चाय पीने के बाद हम लोग जो है फिर होटल जा रहे हैं, होटल से चेकआउट करेंगे और फिर हमारे प्यारे प्रदीप सिंह जी के जो है वो घर बुला रहे हैं, तो वो लेने के लिए आएंगे, फिर उनके घर जाएंगे, फिर वहाँ से जो है भोजन वगैरह करने के बाद फिर हम लोग को वो रेलवे स्टेशन छोड़ेंगे, फिर हम लोग वापसी की यात्रा शुरू होगी। तो अभी हम लोग आ गए हैं अपने होटल के पास। यहाँ पर देखिए ये भी ना बात, हम्म, लस्सी, फेमस लस्सी, आ, ये भैया जो हैं एकदम ज़बरदस्त, वाह। ये होटल हम लोग चेकआउट कर रहे हैं और होटल चेकआउट करके फिर हम लोग जो है अभी जाएंगे हमारे प्रदीप जी के घर। ये बढ़िया स्टे रहा यहाँ पर और सबसे बड़ी बात है ये मंदिर के काफ़ी पास रहा, तो हम लोग हमेशा मंदिर के आसपास ही रहे और जो है बढ़िया हम लोग दर्शन किए, अच्छा अनुभव किए। फिर उसके बाद हम लोग जो है ये जा रहे हैं वापसी और थोड़ी दूर बाद ही ऑटो मिलेगा और थोड़ी दूर जाने के बाद फिर जो है हमारे प्रदीप जी हमें लेने आएंगे, फिर उनके घर जाएंगे। और जीवन बड़ा अद्भुत है, सबका आनंद लेते रहिए।
हम डरें क्यों कि अंजाम क्या होगा, हम सोचें क्यों कि आगे क्या होगा, बढ़ाते रहें इस हौसले से कदम, क्योंकि कुछ न मिला तो क्या हुआ, जो मिला तजुर्बा वो तो नया होगा। तो ये देखिए मिठाई हमने खरीदी है, है ना, शानदार मिठाई, राजभोग मिठाई, अच्छी दुकान से हम लोग प्यार और स्नेह उसमें के साथ जो है हम प्रदीप जी के घर जा रहे हैं और फिर उसके बाद जो है वो रेलवे स्टेशन हमें छोड़ देंगे। वाह वाह वाह, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया बोल रहे हैं, शानदार ये वाह। हम्म, ये है काशी का जीवन, काशी के रंग और वहाँ के उमंग तरंग लेकर हम लोग जो हैं यहाँ पर बढ़िया आनंद महसूस कर रहे हैं। तो बने रहिए ब्लॉग में। ये आ गए हमारे प्रदीप जी और एक चक्का जो है उसमें जो एक नाली है उसमें लग गया था, तो हमने महादेव, हर हर महादेव याद किया और वहाँ से गाड़ी निकाल लिए। ये हुई ना ज़बरदस्त बात। और फिर उसके बाद सभी जो है गाड़ी में बैठ रहे हैं, फिर उसके बाद जाएंगे हम लोग प्रदीप जी के घर। ये आगे प्रदीप जी हैं, बढ़िया एकदम नीले कलर की जो है टी शर्ट के साथ आगे लेने के लिए। बोलिए हर हर महादेव। तो अगले ब्लॉग में हम देखेंगे प्रदीप जी के घर जाएंगे, फिर उसके बाद हमको रेलवे स्टेशन वो छोड़ेंगे। बने रहिए हमारे साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए प्रदीप जी, वाह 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 वाह, भोले बाबा।
नमस्कार।